हेलो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे एम एस excel में एट ऐसी शॉर्टकट की जो हमारे टेबल बनाने में काम आती है। और अक्सर हम जब टेबल बनाते हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है टेबल बनाने में, ओल्ड या फिर शीट नेम चेंज करने में, बॉर्डर लगाने में। तो इस वीडियो में जो शॉर्टकट की बताऊंगा उससे आप काफ़ी आसानी से टेबल बना सकते हो। तो वीडियो में बने रहे अंत तक और वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पर एक पहले से डेटा लिखा हुआ है और इसमें फॉर्मेटिंग वगैरह नहीं की है। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर से जो हमारा टेक्स्ट है वो कॉलम के बाहर जा रहा है, वो अनफिट है। तो इसे फिट करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस पूरे जो हमने टेक्स्ट लिख रखा है इसमें सेल्स में जाएंगे और कंट्रोल ए प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने टेक्स्ट लिखा है, उसमें से हम एक सेल में जाएंगे और एक सेल में जाने के बाद हम कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, ये पूरी टेबल सेलेक्ट हो जाएगी जो हमने लिख रखी है। और तो हम यहाँ पर प्रेस करेंगे इसे फिक्स करने के लिए जो भी हमारा टेक्स्ट बाहर जा रहा है, alt H O I press करेंगे, ठीक। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे हम alt H O I press करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो कॉलम से बाहर डेटा जा रहा है वो कॉलम में एडजस्ट हो जाएगा। और उसके बाद हम सेकेंड शॉर्टकट की प्रेस करेंगे। जैसे हम alt H A C press करेंगे तो हमारा जो भी टेक्स्ट होगा वो कॉलम के सेंटर में आ जाएगा। और उसके बाद हम थर्ड शॉर्टकट की यहाँ पर प्रेस करेंगे अल्ट एच बी ए, जो भी हमारा टेबल है उसमें हमारा बॉर्डर लग जाएगा पूरे के पूरे कॉलम में। यहाँ पर हमारी टेबल का आधा फॉर्मेट रेडी हो जाता है। उसके बाद हम फर्स्ट जो हमारा टेबल है उसके फर्स्ट सेल्स में जाएंगे और उसके बाद हम प्रेस करेंगे कंट्रोल और शिफ्ट और राइट एरो। जैसे हम राइट एरो प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे हमारी जो टेबल की फर्स्ट लाइन होगी वो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगी। और सेलेक्ट होने के बाद हम प्रेस करेंगे अल्ट एच एच, अल्ट और एच एच प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमारा कलर ओपन हो जाएगा, जिसमें से हम कोई भी कलर यहाँ पर से ले सकते हैं। और यहाँ पर हम कलर ले लेंगे और कलर लेने के बाद हम प्रेस करेंगे alt H F C, alt H F C से हमारा फॉन्ट कलर ओपन हो जाएगा। उसके बाद हम एक फॉन्ट कलर ले लेंगे और फॉन्ट कलर लेने के बाद हम कंट्रोल बी से इसे बोल्ड कर देंगे फर्स्ट लाइन को यहाँ पर। उसके बाद आप देखेंगे तो हमारे यहाँ पर टेबल का फॉर्मेट रेडी है। इसके बाद हम अपनी सीट का नेम चेंज करेंगे, तो उसके लिए हम प्रेस करेंगे अल्ट एच ओ आर। जैसे हम alt H O R press करेंगे तो आप नीचे देखेंगे यहाँ पर कि जो भी हमारा सीट का नेम सीट वन था वो हाईलाइट हो चुका है। उसकी उसमें हम कोई भी नेम चेंज कर देंगे, जैसे कि हम इसमें लिखेंगे टेबल। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा सीट का नेम चेंज हो गया है। तो यहाँ पर हम इस तरह अपनी टेबल बना सकते हैं शॉर्टकट की से, जिसमें कि हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।